राधे राधे एवरीवन, ये इस साल का 2019 का आखिरी वीडियो है तो आप बांके बिहारी जी के दर्शन करिए इसमें। और इसके बाद हम बनाएँगे आज मेथी और पालक का साग। तो ये आप देख रहे हैं मेथी है, इसको मैं साफ़ करूँगी, साफ़ करके कट करूँगी। और यहाँ पर पालक को मैंने पहले से ही कट करके रख लिया था और मेथी को मुझे अभी साफ़ करके काटना है।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? राधे राधे। और आज हम बनाने वाले हैं अंगीठी पे खाना। तो अंगीठी लगाई हुई है मम्मी ने। अंगीठी तो आप लोग जानते होंगे, बहुत लोग जानते होंगे, बहुत शायद नहीं जानते होंगे, बट ज़्यादातर मैं जानती हूँ, जानते ही होंगे अंगीठी होती है। तो वैसे हम चूल्हा भी रख लेते हैं, बट चूल्हा का क्या है ना, घर में अंदर रख नहीं सकते धुएँ की वजह से, और छत पे बंदर होते हैं, तो हम अंगीठी पे ही ज़्यादातर बना लेते हैं खाना। तो आज बनाएंगे bajre ki roti और पालक और मेथी का साग। तो वो मैंने कट करके रख दिया है। और ये खाना आज बनाएंगी मेरी मम्मी जी, यानी मेरी सासू माँ, वो बनाएंगी। वैसे मैं बना लेती हूँ, लेकिन जो मम्मी के हाथ का स्वाद है ना, वो नहीं आता मेरे हाथों में। मैं सच्ची बताऊँ, ये वाले खाने में, यानी पालक का साग, जो भी मतलब ऐसी सब्जी जो होती है पालक की, चने की, सरसों की, ये चीज़ मम्मी ही बनाती है। मम्मी के हाथों में अलग ही टेस्ट होता है। हम लोग काम चलाऊ बना लेते हैं, लेकिन वो चीज़ नहीं आ पाती, वो टेस्ट नहीं आ पाता, क्योंकि भाई मम्मी पुराने स्टाइल से बनाती हैं, अपनी एकदम जो पुराने तरीके से बनता है ना, वैसे मम्मी बनाती हैं, और हम लोग उसमें थोड़ा कुछ नया नया डाल देते हैं। तो वो मुझे टेस्ट जो पसंद है, वो जो पहले बनता था वही टेस्ट पसंद है, तो वही बनाएंगी मम्मी। और बनाएंगी bajre ki roti जो पानी के हाथ से बनती है वो वाली। <clears throat> एक तो हम लोग आटे वाटे से और घी लगा के बना लेते हैं ना, वो नहीं बनाएंगी, वो पानी के हाथों से बनाएंगी। तो वो मैं आज आपको दिखाऊंगी कैसे बनाएंगी। मैंने कहा मम्मी बना रही हैं तो चलो मैं आपको भी दिखा देती हूँ किस तरीके से बनाती हैं। तो चलिए बने रहिएगा मेरे साथ वीडियो में, देखिएगा किस तरह से मम्मी पानी के हाथ से bajre ki roti बनाती हैं। एकदम बहुत ही मतलब यमी यमी खाना लगता है ये वाला, मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चलिए आज मज़े आने वाले हैं हमारे, हमको भी गरम-गरम खाना मिलेगा आज <laughs> मम्मी के हाथों का। तो चलिए अभी मिलती हूँ थोड़ी देर में आप लोगों से।
तो यहाँ पे साग बन गया था और मैंने इसका वीडियो इसलिए पूरा नहीं शूट किया क्योंकि मैं पहले भी डाल चुकी हूँ साग की, पालक की साग की रेसिपी, तो इस वजह से मैंने पूरा नहीं डाला वीडियो, फिर बहुत बड़ा हो जाता है इसलिए। तो बस यहाँ पे मम्मी लगा रही हैं आटा। तो बाजरे का आटा इस तरह से लगाया जाता है। यहाँ पे गर्म पानी यूज़ किया था मम्मी ने, तो मैं पहले से नहीं दिखा पाई, मैं कुछ और काम में लगी, मम्मी ने तब तक आटा मतलब लगा के रख लिया था। अभी इसको पूरी तरह से नहीं लगाया है तो एक साइड में आप देख रहे हो ना आटे को पहले तो इसको पूरी तरह से मिक्स कर लिया है और फिर जितना बनाती जाएँगी रोटी उतना ही इस आटे को ऐसे मसल मसल के चिकना कर लेंगी। तो इस आटे में ना हाथों की मरम्मत बहुत हो जाती है, बहुत ज़्यादा इसमें ज़ोर लगाना पड़ता है। तो यहाँ मम्मी ने किया था और इस तरह से देखिए मसल मसल के अच्छे से गर्म पानी लगा लगा के रख लेते हैं और जब तक ये वाला आटा ना खूब अच्छे से फूल जाता है तो लग भी जल्दी से जाता है। तो बस ऐसे ही जितनी रोटियाँ बनाती जाएँगी वो ऐसे ऐसे मसल मसल के उसको चिकना कर लेंगी। बिल्कुल आपको दिखाऊंगी एकदम से चिकना हो जाता है आटा। ये देखिए बिल्कुल चिकना हो गया। तो अभी रोटी बनाने के लिए परफेक्ट है। तो ये देखिए अब इस तरह से लोई लेंगी मम्मी। तो ये मैं इसलिए आपको पूरी तरह से दिखा रही हूँ क्योंकि कल ना लाइव में मैंने बताया था तो मुझे एक डिम्पल दी है उन्होंने और मतलब एक दो ने बोला था क्या दिखाना कैसे बनाती हैं पानी के हाथों से। तो मैंने कहा मैं ठीक है प्रोसेस पूरा दिखाई देती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मम्मी ने पानी का हाथ लगाया है और लोई को इस तरह से बढ़ाया है और इस तरह से इसको गोल गोल ऐसे करके इसको बढ़ा लेंगी। और ये देखिए इस तरह से मुझे ऐसे नहीं आता है रोटी बनाना, ये वाली बना तो लेती हूँ पर इस तरह से मुझे कम आता है, पर हाँ सीखती जा रही हूँ मैं। तो ये देखिए इस तरह से ना हथेलियों की सहायता से और रोटी को बढ़ा लेंगी। ऐसे ऐसे देखो हथेलियों से ही बनाती जा रही है और रोटी एकदम ऐसी चिकनी बनती है ना बिल्कुल। ये आटे के ऊपर डिपेंड करता है आपका आटा कैसे लगा है, तो आटे को ही हमें अच्छे से लगाना पड़ेगा क्योंकि आटे को हम अच्छे से मसल के चिकना नहीं करेंगे ना तो फिर रोटी फटेगी टूटेगी। रोटी का यही तो है, टूटती है बनाने में। तो बस आटे को अच्छे से करना है। ये देखिए कितनी अच्छे से रोटी चिकनी चिकनी सी आती जा रही है। आप देखिएगा बिल्कुल बिल्कुल भी ऐसी नहीं लग रही है कि ये बाजरे के आटे, इसमें कुछ भी आटा गेहूँ वगैरह का नहीं मिलाया था, ऐसे ही सिर्फ बाजरे के आटे की ही है। ये देखिए यहाँ पे तवे पे रोटी डाल दी है। तो आप तवे पे देख रहे होंगे ये मिट्टी लगी है क्योंकि इस तरह की रोटियों में ना पानी के हाथ से हम बनाते हैं तो तवे पे मिट्टी का लेप कर लेना चाहिए। तो इस ये चिकनी वाली मिट्टी है तो ये छूटती भी नहीं है रोटी पे बिल्कुल, और तवा रोटी जलती भी नहीं है, इसलिए इस पे इस इस टाइप की रोटी बनाने से मक्की की रोटी बना रहे हैं ये तो ज़रूरी होता है, ये चूल्हे पे बना रहे हैं तो। तो बस यहाँ पे वो वाली रोटी बन चुकी थी और दूसरी रोटी का भी प्रोसेस यही होगा बिल्कुल।
तो यहाँ दूसरी रोटी भी डाल दी है और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, मेरा किचन थोड़ा मैसी हो रहा है क्योंकि गैस को नीचे रखा हुआ है।
मैं बहुत तेज है।
सॉरी, गैस को नहीं, अंगीठी को नीचे रखा हुआ है इसलिए, और सारा सामान फैला पड़ा है। तो बस यहाँ पर तवे को उतार के रोटी इस तरह से सेक रही हैं। क्योंकि कोयले की आग है तो बहुत अच्छे से इसको रोटी सिक जाती है इस पर।
आगे अच्छी कितनी लगती है अंगीठी की।
हाँ।
ये देखिए कितने अच्छे से सिक के आ रही है रोटी, बढ़िया बन गई है।
उठा लूँ अब? जल जाएगी।
तो मैं बोल रही थी कि थोड़ा अवॉइड करना, इस बात को इग्नोर करना, क्योंकि मेरी किचन थोड़ी मैसी इसलिए हो रही है कि अंगीठी को नीचे रखा हुआ है और इस तरह के खाने में थोड़ा सा हो जाता है। तो यहाँ पे लगा दी है मैंने थाली। ये देखिए bajre ki roti गुड़ के साथ में और पालक मेथी का साग, तो आप लोग भी खा लीजिए। और बस मैं फिर इनको और पापा जी को दे के, पहले इन लोगों ने नहीं खाया था। तो यहाँ पे देखिए फिर हम और रोटी बनाने लग गए थे, तो और लोग भी थे ना। तो आपको <laughs> मैं एक चीज़ बता दूँ, आपने देख रहे होंगे मैंने बस सॉल डाल रखा है। तो कल डिम्पल दी बोल रही थी कि तुमने नहा के कुछ नहीं पहना था, बस ऐसे ही। तो मुझे आदत है, मैं क्या करूँ, नहाने से पहले तो मैं स्वेटर खूब लपेटे रहती हूँ, लेकिन नहाने के बाद ना मुझे बस एक शॉल, पूजा वगैरह करती हूँ तो एक शॉल ही ले लेती हूँ बस। और फिर लगता है मैं खाना वाना बना के ही और स्वेटर डालूँगी, तो बस एक शॉल लिया रखा है मैंने। हालांकि मुझे ठंड थोड़ी सी तो मतलब कम लगी थी क्योंकि अंगीठी के पास बैठी थी तो वैसे भी, और फिर मेरी ये आदत में है, मैं अभी खाना वाना बनाने के बाद ना फिर डालूँगी स्वेटर वेटर। तो बस यहाँ पे हम लोग सेक रहे हैं, मम्मी बनाती जा रही हैं, मैं सेकती जा रही हूँ। तो यही हमारे घर हमेशा रहता है, ये वाले खाने में मम्मी बनाती हैं, मैं सेकती हूँ। तो बस आज का वीडियो इतना ही है, ज़्यादा बड़ा मैंने नहीं किया है, सिर्फ इतना ही बनाया था। और देखिए आज साल का आखिरी दिन है, इकतीस तारीख, तो इस बात को आ, मैं आपसे जो भी मेरी वीडियो के थ्रू या मेरी वीडियो में या कुछ भी मेरी वजह से आप किसी को भी ठेस पहुंची हो या कुछ भी आपको गलत लगा हो तो प्लीज़ माफ़ कर देना, मेरी बातों को इग्नोर कर देना, कुछ भी मेरे मुंह से गलत निकल गया हो तो सबसे मैं सॉरी मांगती हूँ। इस साल में, इस साल की बातों को इसी साल में भुला देना और नए साल की शुरुआत नई बातों से करना, अच्छी बातों से करना। तो मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में और नई वीडियो के साथ नई साल में। तब तक के लिए bye bye, take care, Radhe Radhe.